ये तो हम आपको पहले ही बताते आ रहे हैं कि इस बार नवरात्रे 6 अपरेल से शुरू होकर 14 अपरेल तक चलेंगे नवरात्र के दोरान मा दुर्गा के 900 रूपों की पूजा की जाती है इन दिनों में मा की पूजा का बहुत महत्व होता है इन दिनों मा को अलग-अलग भोग लगाया जाता है हम आपको आज बताएंगे मा को भोग के रूप में क्या पसंद है और आप मा को उनका मन पसंदीदा भोग चड़ा कर मा का आशिरवात प्राप्त कर सकते हैं चलिए आपको बता दें नवरात्र के पहले दिन मा शेल पुत्रे की पूजा की जाती है इस दिन मा दुरवा की बाली का अवतार की पूजा होती है मा शेल पुत्री कुछ सफेद चीजों का भोग लगाया जाता है जैसे मिश्री शक्कर आधिका भोग लगाएं और उनकी अराधना करें नवरात्री के दूसरे दिन मा रमचारणी की रूप में पूजा की जाती है और इस दिन मा को शक्कर का भोग लगाएं तीसरे दिन मा चंद्र घंटा की पूजा की जाती है इस दिन मा के भक्त मा को दूद या खीर चड़ाएं कहा जाता है ऐसा करने से भक्तों की हर मनो कामना पूरी हो जाती है चौथा दिन होता है मा कुष्ट मांडा का इस दिन मा को माल भूए का भोग लगाया जाता है और नारंगी रंग के वस्त पहने जाते हैं ऐसा करने से रोगों से मुक्ते मिलती है आगे बताते चले तो पाचवे दिन मा सकंद माता की खुजा की जाती है इस दिन मा दुरगा को केले का भोग लगाया जाता है छठा दिन याने की मा कात्यानी का दिन इस दिन मा कात्यानी को शहद का भोग लगाया जिससे मा का आशिरवाद आपको प्राप्त हो साथवे दिन मा काल रात्री को गुड का भोग लगाएं साथी गुड ब्रहमण को भी दान में करें वहीं आठवे दिन महा गौरी को नारियल का भोग लगाएं इससे आपकी सभी मनों कामनाय पूरी हो जाएंगी इसके अलावा नवरात के आखरी दिन यानि की नवे दिन मा सिद्धी दात्री को फूजन किया जाता है और मा को तिल का भोग लगाया जाता है तो आप भी मा का मन पसंदिता भोग लगाके मा से अपनी मन की चप पूर्ण करवा सकते हैं Next 9 Spiritual से आरतिकी रिपोर्ट तो आरतिकी रिपोर्ट